तो बंगाल में जिस तरीके से सियासी घमासान मचा, उस बीच सुबह सात बजे से ही मतदान जारी है। वो तस्वीरें भी हम तमाम सहयोगी के माध्यम से आपको दिखा रहे हैं किस तरीके के माहौल है। कुछ गड़बड़ियों की भी खबरें आ रही हैं, ईवीएम में खराबी है, लेकिन आंकड़े क्या कहते हैं ये जरा आंकड़े समझ लेते हैं अपने सहयोगी प्रशांत चौराहे से।
ये बात सबसे अहम है कि दरअसल ऐसा क्यों बंगाल में घमासान मचा हुआ है जिसकी वजह से हर राजनीतिक दलों की निगाहें पश्चिम बंगाल पर टिकी है। दरअसल हमें देखना होगा कि साल 2016 में हुआ क्या था। विधानसभा चुनाव में जो परिणाम आए थे वो सबसे ज्यादा अहम, जिसमें कि 211 सीटें TMC ने जीती थी और इसके अलावा लेफ्ट के पास छिहत्तर सीटें थी। बीजेपी बहुत दूर खड़ी नजर आ रही थी महज तीन सीटों के साथ में। लेकिन अब इन समीकरणों पर अगर हम नजर डालें तो 2019 आते आते ऐसा क्या हुआ पश्चिम बंगाल में जिसकी वजह से यह हिंदुस्तान में सियासत का आज गढ़ दिखाई देने लगा है। एक सीटें TMC के पास, 121 बीजेपी के पास। ये थी तो लोकसभा के चुनाव की सीटें, लेकिन ये विधानसभा की वो सीटें थी जहां इन पार्टियों ने अपनी अपनी लीड ली थी। लेफ्ट बहुत दूर खड़ा नजर आ रहा था और उसके पास किसी भी विधानसभा सीट में बढ़त नहीं थी। और यही वजह है कि बीजेपी अब इस विधानसभा चुनाव में एक बड़ी उम्मीद लगाए हुए है कि अगर वो लोकसभा के चुनाव परिणामों को दोहरा लेती है तो यहां एक बड़ी लीड वो ले सकती है। लेकिन अगर इस पर हम गौर करें कि साल 2011 में हुआ क्या था, सबसे खास बात यह कि लेफ्ट एक बड़ी पार्टी के तौर पर पश्चिम बंगाल में मौजूद थी। TMC ने एक सौ चौरासी सीटें जीती थी, कांग्रेस के पास बयासी, बयालीस सीटें थी। लेकिन यह आंकड़ा 2016 में किस तरह से बदल जाता है, इस पर गौर करना बहुत जरूरी है। लेफ्ट छिहत्तर सीटों पर, TMC 211 पर, बीजेपी महज तीन पर और कांग्रेस दूर खड़ी नजर आई। लेकिन 2019 में यह तस्वीर तेजी से बदली लोकसभा चुनाव में और इसीलिए बीजेपी उत्साहित है और वो चाहती है कि इस तरह का परिणाम जो तकरीबन उसे एक बड़ी लीड देता दिखाई दिया था, 40% से भी ज्यादा मतदाता उसके साथ लोकसभा चुनाव में दिखाई दिए थे और देखा हमने ये कि लेफ्ट के पास से वो मतदाता खिसक गया और माना यह जा सकता है कि TMC ने तो कहीं-कहीं अपनी बरकरार रखी थी सीटों को, लेकिन ये लेफ्ट का वोटर सीधे क्या बीजेपी के पास चला गया था? अगर वो सिर्फ लेफ्ट का ही नहीं था तो वो कहां से आया? और बीजेपी यही चाहती है कि इस परिणाम को एक बार फिर दोहराया जाए और इस विधानसभा चुनाव में इसीलिए वो TMC से टक्कर नहीं ले रही, बल्कि दावा यह कर रही है कि इस बार हम सत्ता पर काबिज होने के लिए ये चुनाव लड़ रहे हैं। तो ये बेहद इंटरेस्टिंग चीज और इसके लिए आज विधानसभा चुनाव बेहद गरमाया हुआ, खासतौर पर पश्चिम बंगाल में।